नमस्कार दोस्तों आपने सुना होगा आज हमारे प्रधान मंत्री जी अपने मन की बात कर रहे थे जियां अपने मन की बात कर रहे हैं माफी भी मांग रहे हैं और ऐसे बहुत से लोग हैं जिनको मैं केवल जाहिल कहूंगी जो फेस्बुक पे आके कह रहे हैं कि प्रधान मंत्री जी ने अब माफी मांग ली है इसलिए अब लोगों को अपने घरों को लोट जाना चाहिए वो मुझे केवल ये बता दे कि प्रधान मंत्री जी ने बात किस से करी हैं कौन से गरीब हैं जिनको उन्होंने कहा कि वे अपने घर चले जाएं वे उनसे माफी मांगते हैं कि आप लोगों से माफी मांगता हूँ कि अचाना के फैसला लेना पड़ा मगर आप लोगों के जीवन को बचाने के लिए और कुछ नहीं किया जा सकता था परन्तु मैं जानना चाती हूँ अपने प्रधानमंत्री जी से कि वो माफी किस से मांग रहे हैं कौन सी वो जो मा चली जा रही है जिसके पैरों में छाले पड़ रहे हैं जिसकी छोटी सी बच्ची सडक पे पकड़ रही है उसके पाउं और कह रही है मैया आप मुझ से और आगे नहीं चला जाता उनसे जो आनंद विहार में और सडकों पे हर जगा इकटे हो गए हैं जहां भीड ही भीड दिख रही है क्या उनसे माफी मांगी आपने नहीं मांगी ना क्योंकि उनके बारे में तो आपने एक शब्द नहीं का हर चीज का PR इवेंट बनाना अच्छा नहीं होता और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो देहरादून में मैंने देखा है देहरादून के हैं वो पोस्ट कर रहे हैं कहरें कि प्रधान मंत्री जी ने आप गरीबों से मापी मांग ली है उन्होंने बड़ा बड़पन दिखाया है अब आप लोग लोट जाए क्या वो स तरह सड़कों पे चल रहे हैं किस तरह से सोच रहे हैं कि अपने घर तक पहुंच जाए कितने उसमें घर पहुंचेंगे ये आप अरवे अच्छी तरह से जानते हैं सरकार ने अगर ये लोग डाउन का फैसला लिया था तो कोई तैयारी करी जानी चाहिए थी या नहीं सिखाता है कि बाहर जाईए और लोगों की मदद करिये जो पुलिस वाले बाहर खड़े होके लोगों की मदद कर रहे हैं उनसे ही सीख लीजे जो सफाई कर्मी सड़कों पे घूम रहे हैं उनसे सीख लीजे वो अपने करतब्वे का निर्वाहन कर रहे हैं आपने सम्विध प्रधान के उपर कसम खाई थी मगर आपको उस कसम से कोई लेना देना नहीं आपको कोई मतलब नहीं कि सैकडों की जो भीड़ खड़ी है उनके साथ क्या हो रहा है ये लोग जो भूग से मर जाएंगे सोच के देखिये अगर इनहीं लोगों ने प्रधान मंतरी के आवास को गेर दिया होता तो शायद इनके खाने का इंतजाम इनके रहने का इंतजाम बहतर तरीके से किया गया होता आज जिस तरह से ये सड़कों पे घूम रहे हैं आपने वो तस्वीर देखी है ना जहां पे एक पिता बहराईच ले जा रहा है अपनी दो बच्चियों को और साथ में अपनी पत्नी को एक बच्ची को तीन साल की बच्ची को उसने सामने बांधा हुआ है पांच महीने की बच्ची को माने गोध में ले रखा है इसके जिम्मेदार कौन है हमारे प्रधान मंतरी जी आप हैं क्योंकि आप यह कहते रहें जैन्वेरी में आपने लॉगडाउन नहीं किया जब आगर आपको lockdown करना था तो international borders lockdown कर देते international borders को seal कर देते आज इस्थिती ना होती international borders को यदि आपने seal कर दिया होता तो सोच के देखिए कि आज देश में lockdown की स्थिती आती ही नहीं क्या ये आवश्यक नहीं है कि हम आज भी समझे कि क्या हो रहा हमारे प्रधान मंत बड़कों पे हैं वो गरीबों कौन से गरीब ये कोई बड़पन नहीं है आपने इस इशू को अड्रेस नहीं किया महोद है आपने क्यों नहीं कहा उन लोगों से कि वे जहां है वहां रुख जाए कुछ तो आप सला दे सकते थे बड़ी-बड़ी बाते कर रहे हैं सोशल डि सोशल डिस्टिंसिंग क्या ये इतने बड़े खट्रे की घंटी नहीं है ये जब गाउं में जाएंगे हो सकता है कि इनके परिवार इस डर से कि ये कोई कीटाणू ना ले आए ये वाइरस को न ले आए हो सकता है अपने घर के अंदर ना आने दे और यदी ये गाउं में तो जो ये problem ये जो अमीरों की problem है जिन अमीरों की वजह से ये problem भारत देश में आई है ये problem उन गरीबों तक उन गाउं तक पहुँच जाएगा ये है social distancing ये इस तरीके से रोकेंगे आप social distancing प्रदान मंत्री जी प्रदान मंत्री जी आपके बलबीर पुंच जो है उन्होंने क्या कहा आपके भारतिय जनता पार्टी के नेता है और दो बार सांसद रहे हैं उन्होंने ये कहा कि ये लोग छुट्टी मनाने जा रहे हैं ये गैर जिम्मेदार हैं गैर जिम्मेदार आपके मंत्री हैं गैर ज खत्म कर दें आप आप ये किसको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कौन से गरीबों को बचा रहे हैं मेरे उतरा खंड के बहुत सारे नौजवान जो है बहुत सारे लोग जो है वे जगा जगा पे फसे हुए हैं वो मेसेज़ कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि हमें बचाया जाए हमन काम करना चाहिए पर प्रदान मंत्री जी आपने अपने करतव्वे का निर्वाहन कैसे किया क्या आपने lockdown अनाउंस करने के पहले एक video conference करी सारे राज्यों के मुखे मंत्रियों से अगर कर लेते उनको कह देते कि आप अपनी तैयारी पूरी कर लीजे हर DM को कहिए कि SDM ADM जितने अधिकारी हैं सब को लगा दे ताकि वे घर घर में खाना पहुंचा सके तो ये स्थिति आज ना होती अगर ऐसी स्थिति हुई है तो इसके जिम्मेदार केवल आप है प्रदान मंत्री जी आप मुझे ये बताईए असम से एक तस्वीर मैंने देखी है और उस तस्वीर के लिए तस्वीर को देखकर दिल तूट रहा है मुझे मुझे देखकर मुझे समझ में नहीं आ रहा कि कैसे बताऊं आप लोगों को एक ये तस्वीर देखी है जिसमें एक माँ एक चार साल के बच्चे की लाश लेकर सडकों पे घूम रही है क्या हमारे देश में गरीबों को गरीब ही रहने के लिए रखा गया है क्या हमारे सरकार को जो है वो नहीं देखना चाहिए कि गरीबी खत्म हो जाए क्या ये जरूरी है कि ये जो आप तस्वीरे डाल रहे हैं आप रमाइन देखते हुए प्रकाश जावडेकर जी अपने आलीशान घर में आप ये तस्वीर जा रहे हैं सिंपल लिविंग भी समझे आप यदी सिंपल तरीके से आपको बता दू मैं पवार जी मैं सोशल डिस्टिंसिंग का पालन भी कर रही हूं मेरी टीम जो है वो लगी हुई है और इस टीम में मैं ये कहना नहीं चाहती थी परन्तु ये आपको प्रॉब्लम है ये आपकी बिमा दाल, दो किलो आलू, एक किलो प्याज, तेल, दूद का एक पैकेट और मिर्ची, हल्दी और और भी कुछ चीजे हैं जो चीजों का पैकेट बना के 18 परिवार चिनहित कर लिए गए है एक जगा पर कल जब ये पैकेट तयार हो जाएंगे तो मेरी ये टीम बाहर निकलेगी और केवल उन लोगों को ये पैकेट देगी और पचास पैकेट का इंतजाम किया है तो ये जो है आप सोच समझ के बोला करिये हम सब अपनी जिम्मेदारी करते हैं अपनी जिम्मेदारी को समझते हैं पर क्या आप अपनी जिम्मेदारी को समझते हैं बकवास कर रहे हैं शर पाच हजार रुपे ट्रांसफर करें एक निलिमा शर्मा जी है उन्होंने एक हजार रुपे ट्रांसफर करें एक वैभव मलोत्रा है जो एक स्टार्ट अप है उनका एक फूट ट्रक है उन्होंने इमीडिटली कहा कि माम एक खाने का पैकेट मैं लेके आऊंगा एक कट्टा म बना बनाया और ये जो पांच पैकेट है इसमें जो दो किलो आलू और एक किलो प्याज आपने कहा है इसके पैकेट बना के मैं घर से ले के आऊँगा तो कुछ शरम करिए आप कुछ भी बोलने के पहले हम सब अपनी जिम्मेदारी निभाने की पूर्ण अता कोशिश कर रहे और चाहते हैं कि ये सरकार भी करें मैं ये आपको नहीं बताना चाहती थी मगर इस प्रकार के जो लोग है जो नकारात्मक है वो सोचते हैं क्या मेरी भावनाय आपको दिखाई नहीं देती ये भावनाय जो हैं वो दिल से निकलती है ये केवल मैं बोलती नहीं क्योंकि मैं कोई नेता नहीं बन गई, कोई political party मैंने नहीं जॉइन कर रखी है और जो कुछ मैं कर सकती हूँ, मैंने एक WhatsApp ग्रूप बनाके लोगों से निवेदन किया है और उसी के तहट ये जो 7-8,000 रुपे आए है और ये इसी वज़ा से वरना शायद मैं 25 से 30 पैकेट ही कर सकती थी क्योंकि इसके पहले करीब 25,000 मैं लोगों को अलरेड़ी 2000, 3000, 5000, 1000 ऐसे amounts दे चुकी हूँ, लेकिन हरेक की एक शमता होती है हरेक व्यक्ती एक limit तक चीज़े कर सकता है, उससे जादा नहीं कर सकता मेरे यहां काम करने वाले जो लोग है, मैं आपको बता चुकी हूँ, 6 माइने की salary मैं उनको दे चुकी हूँ और आप लोग भी अपनी तरफ से एक एक पैकेट, जब आप अपने घर का राशन मंगवाते हैं एक एक पैकेट अवश्य बनाकर आप लोगों को दीजे, मैं यह नहीं बताना चाहती थी, मैं पिरकुल नहीं बताना चाहती थी मगर यह जो पवार जैसे नकारातमक लोग हैं, बेशरम लोग हैं, जो comment सिरफ करने के लिए आते हैं, खुद कुछ कर नहीं सकते और बड़ी-बड़ी बाते करते हैं, उनकी वज़ा से मुझे आपको यह सब बताना पड़ा, अभी भी निवेदन कर रहे हूँ देहरदून के लोगों से, कि क्रिपा करके यदि आप लोग बाहर नहीं आ सकते, मत आईए, मैं भी बाहर नहीं जाऊंगी, और सच्चा यह है कि मैं बार-बारी कोशिश कर रही हूँ पता लगाने के लिए कि खाना किस-किस के घर में जाएगा, और जैसा मैंने बता, एक बस्ती में 18 लोग है, 18 परिवार है, जिनको यह खाना जा रहा है, उसके अलावा जो सच मुझ में जिनको जरूरत होगी, और इस टीम में बकील, बिزनसмен, यह सारे लड़के हैं, और यह जरूरी है कि हम अपने उन नौजवानों को, उन लोगों को जो तकलीफ में है कि हम कैसे लोगों की मदद करे, उनको, उनको, उनका सहयोग करे, और आप और मैं ये कर सकते हैं पर यहाँ पर आज मैं बात कर रहे हूं कि हमारे जो प्रदान मंत्री जी है ये बड़ी बड़ी बाते बता रहे हैं बीमा कर दिया किसका बीमा जो सड़क पे मर जाएगा क्या उसके घर में पैसा आप भेजेंगे आपने जो माइगरिंट लेब को बस alltid को इंतिजाम करना पड़ा है यह है social distancing सीखे उन पुलिस वालों से जो जगा जगा जाके लोगों को सिखा रहे हैं उनने मास्क दे रहे हैं उनको बैठा रहे हैं दूरी बनाने को कह रहे हैं उनने खाने के packet बना के दे रहे हैं इन से सीखे प्रदान मंत्रिजी आपके पास पूरा अम्री जामा था कि यदि आप चाहते इस पूरी चीज को ठीक तरीके से आप समझा लेते, आप इसको एग्जेक्यूट कर लेते, मगर आपके हर प्लान की तरह ये बेकार प्लान है. पहले आपने कहा कि नहीं ये भारत को अफेक्ट नहीं करेगा जैनवरी में कहा फरवरी में आपने कहा कि हम लोग बचे हुए हैं इससे और अब आपने मार्च में भी ये कहा था या नहीं कहा था कि नहीं हमारे को हम लोग बिल्कुल सिक्योर हैं कुछ करने की जरूरत नहीं है तो फिर मुझे बताईए कि जनता कर्फियू और जनता कर्फियू के बाद लॉकडाउन क्यूं क्यूं नहीं जवाब देते आप इस बात का क्यों नहीं आप लोगों को कहते जो आपके भक्त है जो सड़कों पे निकल के जिनोंने सोशल डिस्टेंसिंग का खात्मा कर दिया था 22 तारीक को आपके कहने पर ताली बजाने के साथ साथ पटाके भी फोड़े थे क्या हम कोई सेलिब्रेशन कर रहे हैं क्या हम कोई चीज का जश्न मना रहे हैं शर्म नहीं आई आपको भी कि आप उनको ये बात बोल नहीं पाए आज आप कह रहे हैं कि मैं गरीबों से माफी मांगता हूँ कौन से गरीब हैं ये कौन से जो आपकी लिस्ट में हैं कौन से है गुजरात के गरीब हैं केवल गुजरात के गरीबों से बात कर रहे हैं क्योंकि आप गुजराती प्राइम मिनिस्टर जरूर बन गए हैं मगर प्रदान मंत्री की तरह काम नहीं कर रहे है प्रदान मंत्री जी जिन लोगों को रोकना है उनको उस जगह पे रोकिए जहां पे हैं वो वहां पे रोकिए उनके रहने और खाने का इंतजाम कर ये प्रदान मंत्री जी ये आपकी जिम्मेदारी है आप आज इस तरह की जो बात मायन और महाभारत देखे तो क्या बाहर की स्थिती संभल जाएगी आप अपने मंत्रियों को कहिए कि अपना काम करें अगर पुलिस वाले जो है वो सडकों पे घूम घूम के काम कर रहे हैं तो क्या उनकी जिंदगी को खत्रा नहीं है यदि उनकी जिंदगी को खत्रा है तो यह आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपने मिनिस्टर्स को कहिए कि स्थिती को हर तरह से ध्यान देते हुए ठीक तरीके से आप स्थिती को नियंतरण में लाने की कोशिश करिए आप देखें कि किस प्रकार से हमारे मुख्य मंत्री उत्राखन के मुख्य मंत्री ने एक लिस और उनके नंबर जो है वो पब्लिक करें और ये बता दूँ आपको ये इन MPs के वो नंबर है जो सच मुझ में इनके नंबर है इनके OSD और Secretaries के नंबर नहीं है परन्तु क्या आपको समझ में आ रही है ये बात जो लोग दिली में जो सरकार है उन्होंने जो काम किया है उसका सत्यानास हमारे इस पूरे प्रोग्राम ने किया जब आप इस चीज को ठीक तरीके से एग्जेक्यूट नहीं कर सकते थे तो आप ये स्टेट्स के जो मुख्य मंत्री है उन्हीं को कर लेने देते उन्हीं को कहते कि कुछ समय दे रहा हूं आपको हम लोग डाउन करने जा र अधिकारी गण है ये जैसे आज कोशिश में लगे है ये पहले भी किया जा सकता था बहुत सारे लोग हैं बहुत सारी बाते कहेंगे क्योंकि इन्हें भक्ती दिखानिया है तो भक्तों मुझे ये बता दो कि प्रधान मंत्री माफी माँग रहे थे आज अपने मन की بات में क इससे माफी माँग रहे हैं, वो जो सडक पे घूम रहा है, जो आनंद विहार में भीर लगा के उसका क्या फोन चार्ज हो रखा होगा, या वो पिता जो साइकल पे अपने परिवार को लेके जा रहा है, या वो बच्ची जो अपनी मा के पाओं पे पड़ी हुई है, या वो म जो उस बच्ची को कह रही है, नई बेटा उठ जा, इस गर्मी में भी चल, हम चलते हैं, मगर हैट्स ओफ, हमारे डॉक्टर्स अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, और हमारे डॉक्टर्स की हमें मदद करनी है, जो कुछ हम कर सके, वो हम करे, देखे, सूरत के होंगे, जो साजा किये गए होंगे, क्योंकि राज्य सरकार जो हैं, कई जगा पे मैं देखा, बहुत अच्छा काम करें, कैरला में देखिए, वहां की हेल्थ मिनिस्टर ने पहले तैयारी कर ली थी, जब बच्चों ने आना था, बिल्कुल, मैं आपकी इस बात को पहले कह रहे हैं, बिल्कुल सही, ये पैसा लगाना चाहिए, अब देखिए कि, इसे कहते हैं, कि किस तरह से आप पियार का काम करते हैं, आपने देखा कि प्रधान मंतरी जी ने कल PM CARES FUND बनाया PM really cares Do you really care कि कौन काम मर रहा है PM CARES FUND में हमें आज crowdfunding करनी पड़ रही है हमें लोगों से मांगना पड़ रहा है और देखिए Tata Trust जो है वो आगे आया 500 करोड हनों ने दिये 1000 करोड Tata Suns ने दिये 25 करोड अक्षे कुमार ने दिये 31 लाग सुरेश रहिना ने दिये और मुझे उम्मीद है कि और भी लोग जो है आगे आके देंगे परन्तु मैं जानना चाहती हूँ कि वो 22,000 करोड जो आपने अलग allocate करके रखे हुए हैं South Block को ठीक करने के लिए Parliament House को ठीक करने के लिए वो पैसा क्यों नहीं लगाया जाता करोणा की बिमारी से जूजने के लिए वो पैसा इस वक्त वहाँ से हटा दिया जाना चाहिए इस वक्त वो पैसे को डाइवर्ट करके करोणा के लिए लगाया जाना चाहिए बहुत सारी कंपनीज है जो सानिटाइजर्स बनाने की तैयारी कर रहे हैं क्योंकि सानिटाइजर्स जो हैं वो बाजार से गायब हो रहे हैं आप सभी से निवेदन करूंगी कि डेटॉल साबून अगर है लाइफ बॉय है जो भी साबून है उससे हाथ को रगड़ रगड़ के साफ करें हाँ एक और सडकों पे हैं उनकी हाए लगेगी और उनको देख देखकर हर वो व्यक्ति जिसका दिल तूट रहा है उसकी हाए लगेगी क्योंकि इस देश में उन गरीबों को देखो जिस तरह से पुलिस उनको मार रहे हैं उनको खड़ा करके पीछे मार रहे हैं डंडों से क्या ये ये अगर कोई सेल्फ रिस्पेक्ट आत्मसम्मान नहीं होता हम उनके आत्मसम्मान को नश्ट कर रहे हैं उनके आत्मसम्मान को चूर चूर कर रहे हैं शर्म नहीं आती आप लोग कैसी बाते कर रहे हैं सोच के देखें उन गरीबों को जिन गरीबों को सड़क पे चलते हुए वे में निकल रहे हैं, शहर में रहते हैं, घर में बाहर जाएंगे, टह लेंगे, अपने घर में आ जाएंगे, गाड़ी लेके जाएंगे, उन्हें डाट दिया, उनकी गाड़ियां सीज हो रहे हैं, बहुत सारे पुलिस वाले कर रहे हैं, मगर उनको डंडे मार के दिखाईए ज यह होगा क्या इमीडिटली आज जब प्रधान मंत्री जी आये ते और मैं चाहूंगी कि प्रधान मंत्री हर रोज आ जाए टीवी पर और लोगों से बात करें जहां जहां गलती हो रही है उसको अड्रेस करें उसको देखें उस बात को कहें ऐसा ना करें कि जो बिचारे गरी लोग सडकों पर जा रहे हैं परिवारों से दूर है आज उनके पास खाने के लिए पैसा नहीं कमाने के लिए कोई काम नहीं उन लोगों की कुछ इज़त करें है प्रभू कुछ सदबुद्धी दो इन पुलिस वालों को उन लोगों को जो यह इस बिमारी को लेके आए हैं मैंने एक वीडियो देखी जिसमें वो विचारे गरीब जो हैं उनसे पुलिस मुर्गा बनवा के कुदवा कुदवा के भेज रही है कि कूद के जाओ तुमने सोशल डिस्टिंसिंग तोड़ी है सोशल डिस्टिंसिंग नहीं दूर दूर रख के अब समझा भी तो सकते हैं अगर सजा देनी है तो हमारे जैसे लोगों को दो अगर हम बाहर जाते हैं हमें सजा दो अगर हम कोई कानून को तोड़ते हैं परंतु खृपा करके पुलिस वालों से निवेदन कर रही हूँ नाई का काम हो होटेल्स में खाना बनाने का सर्व करने का ये वो वाले गरीव है क्या ये नहीं हो सकता कि हम इनकी कुछ इज़त करें तेरा भी प्रतिशत लोग बहुत खुश तुमारी बात से सतेंद्र तू अपने नाम के आगे डॉक्टर तो लगा मत क्यूंकि तेरे जैसा जाहिल आदमी मैंने देखा नहीं है तुझे शर्म नहीं आती कि देश में लोग इस तरह से मारे मारे फिर रहे क्योंकि तू अपने घर में आराम से बैट कर इंटरनेट चला कर मेरी बात को आज सुन पा रहा है तेरे को शर्म नहीं आती तुझे ये नहीं लग रहा कि वो जो लोग है जो बाहर जो सडकों पे है हमारा सबसे बड़ी हमारी प्रायोरिटी होनी चाहिए कि जो दूसरे शहरों के लोग हमारे शहर में काम कर रहे हैं हम सब उनके लिए कुछ खाने का पैकेट बनाए उन तक पहुँचाए उन्हें समझाए कि उन्हें डरने की जरूरत नहीं उन्हें घबराने की जरूरत नहीं हर राज्य सरकार काम कर रही है और उनके खाने का भी पूरा इंतिजाम करेगी और अगर सरकार ना भी करे तो हम हैं, हम कम से कम कुछ परिवारों के मदद अवश्य कर सकते हैं, अगर मैंने ये देखा, मुझे दो-तीन दिन से फोन आ रहा था उन बच्चों का, जो कह रहे थे, मैम कुछ करना है, कुछ करना है, और तब तक मैं अल मरोना वाइरस नहीं चाहिए, और केवल ये कहबर देने से कि मैं गरीबों से माफी मांगता हूँ, कि मैने अचानक लॉगडाउन किया, प्रदानön मन्त्री जी, ये काफी नहीं है, माफी अगर आपको मांगनी है, तो माफी से ज़्यादा जरूरी है, कि जो लोग सडकों प पहुचाए या उनको उस जगह पे पहुचाए जहां पे उनके सर पर छथ हो और जहां पे उनको खाना मिले उन्हें ये डर ना हो कि इस प्रकार से उन्हें सडकों पे मारे मारे फिरना होगा मैं अपनी टीम को जो जिसमें एड़ोकेट रॉब इंत्यागी हैं वेभव मलोतरा हैं और भी बहुत सारे लोग हैं उन सभी लोगों को संदीब शर्मा जो हैं नीलीमा शर्मा इन सब का बहुत बहुत धन्यवाद कर रही हूं कि इन्होंने योगदान किया आप सब भी ये कर स लगते हैं पर मैं फिर कहूंगी कि अगर हम आज 50 परिवारों को खाने का समान दे सकते हैं और 5 किलो आटा 2 किलो चावल कुछ तिन तो उनके लिए काम आएगा ना और उसके आगे देखा जाएगा लेकिन ये करना कि हम अपने गरीब भाई बेनों के बारे में सोचे ना और इस वक्त ये राजनीती के बारे में सोचे कि प्रधान मंत्री जो कह रहे हैं उसकी वावाई में लग जाए तो हम उनकी भी मदद नहीं कर रहे हैं क्योंकि यदि जो हमारे प्रधान मंत्री जी है अगर उनको सच्चाई ना दिखाई जाए तो गलत आप भी कर रहे होंगे और आप कलंकित कर रहे होंगे स्वैम को अपने परिवार को यदि आप सब को कहें कि नहीं जो लोग सडकों पे हैं उनको सुनना चाहिए आप भी बलबीर पुंज की तरह हो जाएंगे जो कह रहे हैं ये गरीब क्यों जा रहे हैं ये गेर जिम्मेदाराना बेहवियर कर रहे ह ये घर जा रहे हैं क्योंकि इनको आराम करना इनको छुट्टी मनानी है सोचके देखिए ये बिमारी गाओं तक ना पहुँचे इसके लिए आपकी और मेरी जिम्मेदारी है कि हम इन लोगों को बताएं कि हम लोग इनके साथ हैं इनको इनके खाने की व्यवस्ता हम भी कर स कि आप लोग अपने दिमाग की बिमारी को खत्म करने की कोशिश करिए सही करिए लोगों की मदद करिए घर पे रहिए और एक ही जने अगर दो तीन परिवारों से बाहर जाके सामान लाएगा तो सामान महंगा नहीं होगा जो एक और दिक्कत हम देख रहे हैं इस वग सामा कि जिनके घर में खाना है आप लोग क्रिपा करके दो दो तीन तीन बार पैकेट्स मत लीजेगा क्योंकि समाज में बहुत सारे लोग हैं जो कोशिश कर रहे हैं जिसकी जितनी शमता है वो अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं कि लोगों तक लोगों की मदद कर सके और लोग अगर मदद करने को आगे आए हैं ये तभी सफल होगा यदि सभी कोई ठीक प्रकार से इसमें इन्वॉल्व रहे 108 के कर्मी जो हैं उनके लिए भी कहना जाओंगी अपनी सरकार उत्राखंड सरकार से कि अभी तक हमने बहुत अच्छा काम किया हमारे मुख्यमंत्री जी ने कुछ चीजे जो है उसमें हम लोग बोलते रहते हैं मगर overall मैं संतुष्ट हूँ आज बहुत सारी चीजे खुली हैं जो online delivery खाने की है उससे मैं सहमत नहीं थी मगर ठीक है यह शायद वो try करना चाहरे होंगे लेकिन उनसे निवेदन है कि 108 के जो पूर्फ कर्मी है उनकी भी लिस्ट को वो अपने पास बना के रखे ताकि यदि कोई ऐसी अन्होनी होती है तो इनकी मदद ली जा सके पर मैं इश्वर से प्रातना कर रही हूँ कि हमारे गया जो 6 केसे आए है उनमें से एक बिल्कुर ठीक हो गया दो और लोग है जिनकी रिपोर्ट्स तीसरी बार नेगिटिव आई है और 1100 लोगों से जादा लोग जो है वो होम आईसोलेशन होम क्वारंटीन में है तो मैं उम्मीद कर रहे हूँ कि सभी कोई ठीक हो जाएंग और हम सब मिलके इस लड़ाई को लड़ेंगे इसलिए सरकार जो भी निर्देश दे रही है उसका पालन अवश्य करें और आगे आए और कोशिश करें कि जब आप अपना राशन लाते हैं तो एक ठेला ऐसा बना लीजे जो किसी गरीब को के काम आए और कुछ नहीं तो दा संभल के इस्तेमाल करने की जरूरत है सरकार का साथ देने की जरूरत है परन्तु ये जरूर कहूंगी कि बलबीर पुन जैसे लोगों को शर्मानी चाहिए कि अपने घर में आराम से बैट कर इस तरह की बाते करते हैं कि ये जो माइगरेंट लेबर्स हैं दिहारी मजदूर गैर जिम्मेदाराना है और भीहेवियर कर रहे हैं और घर जा रहे हैं चुट्टी मनाने के लिए और प्रकाश जावडेकर जी आपने जो माभारत और रामायन टीवी पे चालू किया है उसका लाब बहुत सारे लोग लेंगे मगर उससे सीख भी कुछ लेंगे और आप से भी निवेदन है कि आप भी उससे कुछ सीख लेंगे और जिस तरह से पुलिस कर्मी, डॉक्टर, सफाई कर्मी सब कोई काम पे लगे वे आप भी बाहर निकल के भी काम करेंगे और देखेंगे तो साथियों आप सबसे उमीद कर रहे हैं हो कि अपने आस पास के लोगों की जितनी मदद आप कर सकते हैं आप करेंगे, आप से दोबारा मुलाकात होगी, खुश रहिएगा, पॉजिटिव थिंकिंग रखिएगा, आप सुबह तैयार ठीक से हुआ करिए, ऐसा ना करें कि घर में हैं तो तैयार नहीं हो रहें, और आप अपने थोड़ी सी म्यूजिक सुनिएगा, थोड़ा सा फोन पे किसी से बात करिएगा, ऐसे किसी व्यक्ति जो अकेले पन में डिप्रेशन में जाते हैं वो डिप्रेशन में ना जाएं, वो फोन करके एक दूसरे से बात करें, पॉजिटिव थिंकिंग रखें, किताब पड़ें, टीवी पे कुछ गाने सुन लीजे, थोड़ा डांस कर लीजे, थोड़ा एकसरसाइज कर लीजे, और सकरात्मक तरीके से अपने घर में रहें, बाहर मत जाएए, बाहर नहीं जाना है, अगर हम बाहर नहीं जाएंगे, तो इस लड़ाई से बहुत अच्छी तरह से हम लड़ पाएंगे, परंतु जो जो लोग बाहर हैं, जो गरीब हैं, उनके बारे में सोचे, उनके लिए भी आज हम प्रार्थना करें, ऐसा निश्चे करिए, उनको उनके गंतव्य स्थान पर पहुँचने में मदद हो, सरकार उन्हें अगर रोके, तो उनके लिए अच्छे इंतिजाम हो, कोई गरीब इस देश में भूख से ना मरे, ऐसी प्राटना अवश्य करे, देश से गरीबी हटे ऐसा ना हो, कि गरीब हट जाए, जैसा आज हो रहा है, प्रधान मंत्री जी से उम्मीद कर रही हूं, कि अगली बार देखेंगे, और मांगेंगे माफी, उन लोगों से जो सच मुझ में सुन नहीं पाए, और प्रधान मंत्री जी से ये भी उम्मीद कर रही हूं, कि जहां पे जो व्यक्ति है, उसको वहां रोक कर उसके खाने पीने रहने का इंतजाम करवाएंगे, इस सिलसले में जाने से पहले, योगी आदित्यनाद अच्छा काम कर रहे हैं, उनका बहुत- धन्यवाद, और केरिला की जो स्वास्त मंत्री हैं, उनका मैं आपको बता दू, केरिला में बहुत सारे बच्चे वोहान के मेडिकल स्टूडन्स इस बिमारी के साथ वापिस आए, मगर उन्होंने पहले ही तैयारी कर ली थी, इसलिए अभी तक केरिला में एक भी मौत नही हुई है, जबकि आंकड़ा जो है, वो 180 के पार जा चुका है, तो अगर हर एक कोई अपनी जिम्मेदारी ठीक से निभाएगा, तो हम सब अपनी सरकारों का साथ दे सकेंगे, और सरकार को सही सुझाव और सही बात बता सकेंगे, दोबारा मुलाकात होगी, सभी COVID वारियर्स के लिए प्रार्थना करते हुए, उनका धन्यवाद करते हुए, आप सब से ये निवेदन करती हों कि आप भी ऐसा करें, नमस्कार, जैहिंद